हेलो दोस्तों, Education Dot Free चैनल में आपका स्वागत है। हम पढ़ेंगे polity. polity के अंतर्गत भारतीय राज्यों का इतिहास। हम पढ़ेंगे भारतीय राज्यों का इतिहास। आज़ादी के समय भारत पाँच सौ बावन से अधिक देसी रियासत में टूटा हुआ था। ठीक है, पाँच सौ बावन से अधिक देसी रियासतों में टूटा हुआ था। अंग्रेजों ने इन्हें यह अधिकार दिया था, अंग्रेजों ने इन्हें यह अधिकार दिया था कि ये भारत में मिल सकते हैं या पाकिस्तान में मिल सकते हैं या स्वतंत्र देश, स्वतंत्र देश बनने के रूप में बन सकते हैं। अंग्रेजों ने इन पाँच सौ बावन देसी रियासतों को यह अधिकार दिया था कि या तो ये भारत में मिल सकते हैं या पाकिस्तान में मिल सकते हैं या स्वतंत्र देश के रूप में बन सकते हैं। इन रियासतों को भारत में मिलाने का कार्य, इन रियासतों को भारत में मिलाने का कार्य सरदार वल्लभ भाई पटेल तथा के के मेनन को दिया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल तथा के के मेनन ने इन देसी रियासतों को भारत में मिलाने का कार्य किया, किंतु तीन राज्य ऐसे थे जो भारत में मिलना नहीं चाहते थे। आइए उनके बारे में चर्चा करते हैं। पहला था जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर जो भारत में मिलना नहीं चाहता था, यह स्वतंत्र देश बनना चाहता था। जम्मू कश्मीर स्वतंत्र देश बनना चाहता था। यहाँ के राजा हरि सिंह थे और उनका प्रधानमंत्री शेख अब्दुल्ला था। इसी बीच पाकिस्तान के इशारों पर कश्मीर में घुसपैठ होने लगी। पाकिस्तान के इशारों पर कश्मीर में घुसपैठ होने लगी, जिसके बाद 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को कश्मीर विलय पत्र पर हस्ताक्षर, हस्ताक्षर करके भारत का अंग बना लिया गया। दूसरा जूनागढ़। जूनागढ़ यह गुजरात में पड़ता है। यह गुजरात का एक रियासत है था जो पाकिस्तान में जाना था, जाना चाहता था, किंतु सरदार पटेल ने जनमत संग्रह कराकर इसे भारत में मिला लिया। क्या कराकर? जनमत संग्रह कराकर इसे भारत में मिला लिया। जूनागढ़ गुजरात का एक रियासत था जो पाकिस्तान में जाना चाहता था। सरदार पटेल ने जनमत संग्रह कराकर इसे भारत में मिला दिया। तीसरा देखते हैं हैदराबाद। हैदराबाद एक ऐसा रियासत था जो पाकिस्तान में मिलना चाहता था। हैदराबाद के निजाम हैदराबाद को पाकिस्तान में मिलाना चाहते थे, किंतु सरदार पटेल ने पुलिस की वर्दी में आर्मी को भेजा, पुलिस की वर्दी में आर्मी के जवानों को भेजा, जिसे ऑपरेशन पोलो कहा गया। एग्जाम में पूछता है कि हैदराबाद को भारत में मिलाने के लिए जो ऑपरेशन चलाया गया था कौन सा था? ऑपरेशन पोलो। इसी के तहत हैदराबाद को भारत में मिलाया गया।
हैदराबाद के निजाम जो थे वो पाकिस्तान में मिलना चाहते थे, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पुलिस की वर्दी में सेना को भेजकर, आर्मी के जवानों को भेजकर भारत में मिलाया गया और इस मिशन को ऑपरेशन पोलो कहा गया। इन रियासतों से मिलकर एक भारत का निर्माण किया गया। इन सभी देसी रियासतों से मिलकर एक भारत का निर्माण किया गया। इस भारत को चार राज्यों में बांटा गया। उस समय भारत को चार राज्यों में बांटा गया, ए, बी, सी और डी के अंतर्गत रखा गया। ठीक, अब हम देखेंगे भाषा के आधार पर राज्यों के गठन के लिए उन्नीस सौ उनचास में एस के धर आयोग का गठन किया गया, किंतु इस, इस भाषाई के आधार पर राज्यों के गठन का विरोध किया, किंतु इसने एस के धर आयोग ने भाषा के आधार पर राज्यों का गठन का विरोध किया। ठीक है, भाषा के आधार पर राज्यों के गठन के लिए उन्नीस सौ उनचास में एस के धर आयोग का गठन किया, किंतु एस के धर आयोग ने भाषा के आधार पर राज्यों का गठन का विरोध किया। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तेलुगु भाषा के लिए अलग राज्य, तेलुगु भाषा के लिए अलग राज्य के मांग करते हुए पेट्टू श्री राम रामलू, पेट्टू श्री रामलू भूख हड़ताल पर बैठ गए और छप्पन दिनों के भूख हड़ताल के बाद इनकी मृत्यु हो गई। फलस्वरूप जनता का विरोध बढ़ गया। फलस्वरूप नेहरू जी ने 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को तेलुगु भाषा के लिए अलग राज्य आंध्र प्रदेश को अलग कर दिया। अंततः यह भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य बन गया। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश। तेलुगु भाषा के लिए अलग राज्य की मांग किसने की थी? पेट्टू श्री रामलू, पेट्टू श्री रामलू। छप्पन दिन के भूख हड़ताल के बाद उनकी मृत्यु हो जाती है और फलस्वरूप मृत्यु के फलस्वरूप जनता का विरोध बढ़ जाता है। तब उस समय के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को तेलुगु भाषा के लिए अलग राज्य घोषित किया, अर्थात यह भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य बना। आपसे पेपर में पूछा जाएगा कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो हम कहेंगे आंध्र प्रदेश। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश कब गठित हुआ? 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। ठीक है, अब देखेंगे भाषा के आधार पर भाषी आधार पर राज्यों के गठन के लिए उन्नीस सौ तेरह तिरपन में, सॉरी, उन्नीस सौ तिरपन में भाषा के आधार पर राज्यों के गठन के लिए उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली आयोग का गठन किया। फजल अली कौन थे? उस, उस टाइम के सुप्रीम कोर्ट के ज-, जज थे। फजल अली कौन थे? उस टाइम के सुप्रीम कोर्ट के जज थे। फजल अली आयोग का गठन किया गया। इसने अपनी रिपोर्ट, इसने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में दिया। उन्नीस सौ तिरपन में इनका गठन हुआ। फजल अली आयोग के उस टाइम के सुप्रीम कोर्ट के जज थे, इनका गठन किया गया। इन्होंने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में दी और भाषा के आधार पर राज्यों को कानूनी मान्यता दिया। भाषा के आधार पर राज्यों को कानूनी मान्यता दिया। इस आयोग के फलस्वरूप, इस आयोग के फलस्वरूप संविधान में सातवां संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में किया गया। सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में किया गया। इसके बाद जो राज्य हमने ए बी सी डी चार भागों में बांटा था, इसको रद्द करके, रद्द करके भाषा के आधार पर चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। किसकी, किस आयोग के तहत बनाया गया? फजल अली आयोग। फजल अली आयोग, आप ये नाम याद रखिए, फजल अली आयोग। कब गठन किया गया? उन्नीस सौ तिरपन में। इन्होंने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में दिया और उन्होंने भाषा के आधार पर राज्यों के गठन को कानूनी मान्यता दिया। इस आयोग के फलस्वरूप संविधान में सातवां संशोधन किया गया उन्नीस सौ छप्पन में और ए बी सी डी के अंतर्गत जो भारत को बांटा गया तो उसको रद्द करके भाषा के आधार पर चौदह राज्य छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। ठीक, पंजाब राज्य का पुनर्गठन शाह आयोग के सिफारिश पर किया गया। आपसे पूछा जाएगा कि पंजाब राज्य का पुनर्गठन किस आयोग के सिफारिश पर किया गया? शाह आयोग। ये नाम याद रखिए, शाह आयोग। कहा जाएगा कि भाषा के आधार पर चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित बनाए गए किस आयोग के तहत? फजल अली आयोग के तहत। कब गठन किया गया? उन्नीस सौ तिरपन में। इन्होंने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में दिया। ठीक है, और ये अब रिपोर्ट दिया। उसके बाद संविधान में सातवां संशोधन किया गया उन्नीस सौ छप्पन में। तब भारत का, भारत को चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया। धन्यवाद।